हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे अपना पाठ एक, जिसका नाम है ईश वंदन। अर्थात जो भी काम शुरू करते हैं तो सबसे पहले ईश्वर की वंदना की जाती है। तो आइए हम भी ईश वंदन से शुरू करते हैं अपना अध्याय एक। तो सबसे पहले हम इस कविता के विषय में जान लेते हैं। बच्चों, इस कविता में बच्चे ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं कि वे उनको प्यार दुलार दे और वे अच्छे कामों से संसार में अपना नाम ऊंचा करें। तो ये इस कविता के विषय में बताया गया है। इसी को आगे हम विस्तार पूर्वक कविता के माध्यम से पढ़ेंगे। अब इस कविता में जो कठिन शब्द आए हैं उन्हें भी जान लेते हैं। तो इस कविता में जो कठिन शब्द हैं वे हैं पुकार, नादान, ज्ञान, भेदभाव, जन जन और कल्याण। अब इन कठिन शब्दों को हम कविता में एक एक करके पढ़ेंगे और उनके अर्थ को जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी कविता। प्रभु हमारी सुनो पुकार, हम बच्चों को दे दो प्यार। पुकार यानी कि जोर जोर से ईश्वर को पुकारना। तो छोटे छोटे नन्हे बालक प्रभु से कह रहे हैं कि हे प्रभु हमारी पुकार सुनिए और हम बच्चों को प्यार दे दीजिए, भरपूर प्यार। हम हैं तेरे बालक नादान, हमको नहीं तनिक भी ज्ञान। नादान यानी हमें तो कुछ पता ही नहीं है, हम तो बहुत भोले भाले हैं। तनिक मतलब जरा भी। तो इन पंक्तियों में बालक कह रहे हैं कि हम तो तेरे नादान बालक हैं, हमें कुछ ज्ञान नहीं, इस कपटी दुनिया की चालाकी से हम दूर हैं, हमें इस बात का तनिक भी ज्ञान नहीं कि यहाँ छल कपट भी है, हमारे अंदर तो भोलापन है। हम हैं छोटे छोटे बालक, हम सबका है तू ही पालक। पालक यानी हमें पालने वाला, इस धरती को पालने वाला तो ईश्वर ही है। तो बालक कह रहे हैं कि हम हैं छोटे छोटे बालक, हम सबका तू ही है पालक, तू ही तो है हमारा रखवाला। हम अपनी पुकार तुझ तक नहीं पहुंचाएंगे तो किस तक पहुंचाएंगे। दे दो हमको मीठा प्यार, हम भोलों को करो दुलार। दुलार यानी कि स्नेह लुटाना। तो इन पंक्तियों में बालक कह रहे हैं कि हमको मीठा प्यार दे दो और हम भोलों को करो दुलार, यानी कि हमें इतना भरपूर प्यार करो कि तुम्हारे प्यार की मिठास हम कभी ना भूल पाएं। दे दो हमको सुंदर सीख, हाथ जोड़कर मांगे भीख। सुंदर यानी कि बेहद खूबसूरत और भीख यानी किसी से कुछ मांगना।
इसमें बच्चों भीख मांगने का अर्थ ये नहीं है कि किसी से कुछ मांगना है, यहाँ प्यार की भीख मांग रहे हैं बच्चे। बच्चे कह रहे हैं, बालक कह रहे हैं ईश्वर से कि हमको ये सुंदर सीख दे दो कि हम हाथ जोड़कर मांग रहे हैं तुमसे भीख, कि तुम हम ढेरों प्यार हमें दो, ये विनती कर रहे हैं हम हाथ जोड़कर आपसे। भेदभाव मन में ना लाएं, भाई भाई हम कहलाएं। ये सीख हम सब के अंदर आ जाए कि हमारे अंदर भेदभाव की भावना दूर हो जाए और हम सब एक दूसरे को अपना माने, कोई जात पात का भेद यहाँ ना रह जाए। पढ़ना लिखना हमें सिखाओ, ज्ञान का सागर हमें बनाओ। सागर अर्थात समुद्र। तो बालक कह रहे हैं कि हमें पढ़ना लिखना सिखाओ और ज्ञान का सागर हमें बनाओ। अर्थात ये ज्ञान का सागर इतना अथाह गहरा है कि इसके पार जाना मुश्किल है। तो इस ज्ञान के सागर में हम भी डुबकी लगाएं, ऐसा पढ़ना लिखना हमें सिखाओ। जन जन का हम करे कल्याण, करे जगत में ऊंचा नाम। जगत यानी संसार। जन जन अर्थात हम पूरे हर इंसान का कल्याण करें और इस संसार में ऊंचा नाम करें। तो बच्चों, इस कविता में बालक कह रहे हैं कि हे प्रभु, हम आपसे यही चाहते हैं कि आप अपना प्यार हम पर लुटाते रहें, हमारे अंदर से भेदभाव की भावना को मिटा दीजिए। हम इतना पढ़े लिखें कि ज्ञान के सागर में डूब जाएं और जन कल्याण में हम अपना हर दिन हर पल लगाएं और इस संसार में अपना ऊंचा नाम कर दें। तो बच्चों, कितनी अच्छी कविता थी ये, भगवान और बालक के बीच आपसी बातचीत। उम्मीद है आप भी इस कविता से कुछ सीखेंगे और जानेंगे कि जीवन में एक दूसरे की मदद करना कितना बड़ा परोपकार की भावना है। पढ़ना लिखना और उस ज्ञान को आगे तक फैलाना और इस जग में नाम कमाना, यही हर बालक का उद्देश्य होना चाहिए। अब आप भी इस कविता का अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।